अध्याय सात। SWAAVALAMBI कहानी। नहीं माँ, मैं नहीं जाऊँगा, रिंकू ने माँ से कहा। चला जा बेटा, तू नहीं जाएगा तो फिर कौन जाएगा, माँ बोली। माँ रिंकू से बार बार कह रही थी कि वह गेहूँ पिसवा कर ले आए, लेकिन रिंकू जाने को तैयार ही नहीं हो रहा था। रिंकू के पिताजी एक अधिकारी हैं। उनके घर पर काम करने के लिए एक नौकर नियुक्त है। पिछले चार पांच दिनों से नौकर छुट्टी पर था। रिंकू इस काम को करने में शर्म महसूस कर रहा था। उसने सोचा, जब वह गेहूं का डिब्बा साइकिल पर रखकर जाएगा तो लोग उसे देखकर हंसेंगे। उसने कहा, माँ, मैं गेहूं पिसवाने नहीं जाऊंगा, यह मेरा काम नहीं है। रिंकू की इस बात पर जैसे माँ पर कोई असर हुआ ही नहीं। उसके पास रिंकू की इस दलील का जवाब था। वह बोली, बेटा, यहाँ साइकिल पर डिब्बा रखने में मैं तेरी मदद कर दूंगी और चक्की वाला तेरी उतारने में मदद कर देगा। इसी तरह वापसी में भी गेट पर हम दोनों मिलकर डिब्बा उतार लेंगे। रही बात रास्ते की, तो तुझे कौन सा बोझा ढोना है? गेहूं का डिब्बा तो साइकिल पर होगा, तुझे तो हाथ से बस सहारा भर देना है। माँ के आदेश की वजह से रिंकू न चाहते हुए भी गेहूं पिसवाने के लिए जाने को राजी हुआ। माँ की मदद से गेहूं का डिब्बा साइकिल पर रख पिसवाने चल पड़ा। बाएं हाथ से साइकिल का हैंडल और दाहिने हाथ से उसने गेहूं के डिब्बे को पकड़ रखा था। अपनी शर्म को मिटाने के लिए उसने गर्दन नीची कर ली थी। वह हर आने जाने वाले की निगाहों से बचने का प्रयास कर रहा था। कुछ देर चलने के बाद वह आटा चक्की पर पहुंचा। तब उसने कुछ राहत की सांस ली। गेहूं का डिब्बा उतारकर उसने तुलवाया। चक्की वाले ने रिंकू से कहा, भैया, एक दो आदमी और आ जाएं तो चक्की चालू करूंगा। तुम कोई और काम हो तो वह कर आओ। अच्छी बात है, मैं आधा घंटे में आता हूँ। इतना कहकर रिंकू ने अपनी साइकिल उठाई और वह सोचने लगा, मैंने चक्की वाले से आधे घंटे में आने को कह तो दिया है, पर जाऊं कहाँ? उसने सोचा कि चलो ऐसे ही कुछ देर घूम लिया जाए। फिर उसने विचार किया कि चलो अपने सहपाठी संजय से ही मिल लिया जाए।
संजय के पिताजी की किराने की दुकान थी। संजय ने रिंकू को एक बार बताया था कि वह दोपहर को अक्सर दुकान पर बैठता है, क्योंकि उसके पिताजी उस समय भोजन करने घर जाते हैं। रिंकू ने अपनी साइकिल संजय की दुकान की तरफ़ मोड़ दी। संजय अपनी दुकान में झाड़ू लगा रहा था। रिंकू कब उसकी दुकान पर आकर खड़ा हो गया, उसका उसे एहसास ही नहीं हुआ। अचानक उसकी नज़र ऊपर उठी। उसने रिंकू को खड़ा पाया। रिंकू को देखकर उसे आश्चर्य हुआ। अरे रिंकू, अंदर आ। एक मिनट, मैं कचरा फेंक दूँ। झाड़ू कोने में रखते हुए संजय बोला। रिंकू ने आश्चर्य से पूछा, संजय, तू झाड़ू लगा रहा है? झाड़ू रखते हुए संजय ने जवाब दिया हाँ यार, आज नौकर नहीं आया है, इसलिए मैं ही यह काम कर रहा हूँ। और फिर नौकर रहे या न रहे, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? उसके रहने पर भी मैं कई बार झाड़ू लगा चुका हूँ। रिंकू को आश्चर्य हुआ। उसने पूछा, तुझे ये सब करने में शर्म नहीं आती? संजय बोला, अपना काम करने में शर्म कैसी? फिर हमारे स्कूल में भी तो हमें सिखाया जाता है कि SAAVALAMBI बनो, अर्थात अपना काम स्वयं करो। पर रिंकू, तू भी कौन सी बात लेकर बैठ गया? आ, मैं तुझे क्रीम वाला बिस्कुट खिलाता हूँ। इतना कहकर संजय ने बिस्कुट का पैकेट खोलकर एक प्लेट में रख दिया। ले खा, उसने कहा। हाँ, खाता हूँ। एक बिस्कुट मुँह में डालते हुए रिंकू बोला। रिंकू कुछ देर तक संजय की दुकान पर बैठा। इधर उधर की कुछ और बातें हुई। उसके बाद वह वहाँ से उठकर आटा चक्की पर पहुँचा। चक्की वाले ने गेहूँ पीसकर वह आटा तौलकर पहले ही रख दिया था। चक्की वाले को पैसे देकर रिंकू ने आटे का डिब्बा साइकिल के कैरियर पर रखा और घर की ओर रवाना हुआ। अब अपनी गर्दन नीचे नहीं, बल्कि गर्व से ऊँची किए चल रहा था। आज उसे SAAVALAMBI होने का सही अर्थ पता चल चुका था। जयंत खानवलकर।